Hello friends, welcome to government job genuine notification YouTube channel. Friends, permanent government job recruitment notification out हुआ है, लेटेस्ट वैकेंसीज आई हुई हैं जिनके लिए ऑल इंडिया से कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। इसमें अगर हम पोस्ट की बात करें तो executive officer, assistant professor, lecturer, assistant chemist, soil chemist, entomologist, horticulturist, assistant horticulturist, fruit breeder, flower breeder, pathologist, scientist, statistical officer and assistant planner and deputy director. इसके अलावा कुछ अदर पोस्ट भी हैं जिनके लिए वैकेंसीज आई हुई हैं। ऑल इंडिया से आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। अगर हम क्वालिफिकेशन की बात करें तो डिग्री अगर आपके पास है एंड या आपने पीजी भी किया हुआ है तो दोनों ही कैंडिडेट अप्लाई कर सकेंगे। डिग्री भी जिनके पास है वो भी अप्लाई कर सकेंगे एंड पोस्ट ग्रेजुएशन जिन्होंने किया हुआ है वो भी अप्लाई कर सकते हैं। Male and female both candidate apply करेंगे। सैलरी बात करें तो डिफरेंट डिफरेंट पोस्ट है, डिफरेंट डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज आई हैं। सो इसमें सैलरी अप टू आप 68,900 पर मंथ तक ले सकते हैं। अगर हम डिपार्टमेंट्स की बात करें किस किस डिपार्टमेंट्स में वैकेंसीज हैं तो training division state planning institute UP Lucknow, economic and statistics division, social welfare department Uttar Pradesh, medical education department Uttar Pradesh, town and country planning department Uttar Pradesh, directorate of national cadet corps Uttar Pradesh and UP AYUSH Unani department में वैकेंसीज आई हुई हैं। ओके, अप्लाई करने से पहले आप फुली नोटिफिकेशन चेक कीजिएगा। इस वीडियो में हम जो बेसिक पॉइंट्स रहेंगे, की पॉइंट्स रहेंगे, हम उनको इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। सो लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन में दे दिया है, आप वहां से विजिट कर लीजिएगा। अभी हम इसका नोटिफिकेशन देख लेते हैं। ये जो नोटिफिकेशन है Uttar Pradesh public service commission UPPP, UPPSC की तरफ से ये नोटिफिकेशन आउट हुआ है। यहाँ पर आप इम्पोर्टेंट डेट देख रहे हैं 1 जुलाई 2021। ये एप्लीकेशन सबमिट करने के लिए, फीस सबमिट करने के लिए लास्ट डेट है एंड एप्लीकेशन सबमिट करने की जो लास्ट डेट रहेगी वो है 5 जुलाई 2021। 5 जुलाई 2021 तक आप ऑनलाइन अप्लाई कर सकते हैं। एप्लीकेशन 4 जून से स्टार्ट हो चुके हैं। ओके, डिपार्टमेंट्स एंड हमने जो पोस्ट रहेंगी, कौन कौन सी पोस्ट है वो हमने क्लियर कर लिया है। नोटिफिकेशन अभी मैं आपको सारे पॉइंट्स तो क्लियर नहीं कर पाऊंगी क्योंकि आप भी यहाँ पर वीडियो में क्लियरली नहीं देख पा रहे होंगे, बहुत छोटा-छोटा इसमें दिया हुआ है। सो आप अप्लाई करने से पहले पूरा नोटिफिकेशन चेक कर लीजिएगा। पोस्ट एंड डिपार्टमेंट हमने जान लिया। अब हम देखते हैं इसके लिए एज लिमिट। तो age limit different different departments में वैकेंसीज हैं, डिफरेंट पोस्ट पर हैं। सो एज भी यहाँ पर डिफरेंट रखी गई है अलग अलग पोस्ट के लिए, डिपार्टमेंट के लिए 21 से 40 एंड 26 से 40 साल। ओके, एंड अगर आपने एनसीसी किया हुआ है, एनसीसी सर्टिफिकेट आपके पास है, तब आपको यहाँ पर प्रेफरेंस दिया जाएगा। कुछ पोस्ट के लिए दिया गया है, वैसे सभी में कुछ ना कुछ आपको प्रेफर किया जाएगा, वो आप नोटिफिकेशन में चेक कर लीजिएगा। सैलरी की बात करें, सैलरी आपने 68,900 पर मंथ तक आप ले सकते हैं पोस्ट के अकॉर्डिंगली। ये assistant professor के लिए है ये सैलरी। ओके, Degree and post graduate candidate apply कर सकेंगे। एंड इसमें अगर हम बात करें तो एमएससी अगर आपने एग्रीकल्चर में की है, सॉइल साइंस या agriculture chemistry, horticulture, genetics and plant breeding, इसके अलावा अदर जो सब्जेक्ट्स हैं एग्रीकल्चर में अगर आपने किया हुआ है तो आप इसमें अप्लाई कर सकते हैं। पीजी अगर आपने ह्यूमन जियोग्राफी या पीजी इन मैथमेटिक्स में या कॉमर्स में, इकोनॉमिक्स में आपने की हुई है, स्टेटिस्टिक्स में, देन आप यहाँ पर अप्लाई कर सकते हैं। सो इसके लिए मैं आपको यहाँ पर शॉर्ट में बता पा रही हूँ। इसके अलावा और भी कई सब्जेक्ट्स हैं जो यहाँ पर एलिजिबल रहेंगे। नोटिफिकेशन चेक कीजिएगा। डिग्री अगर आपने इंजीनियरिंग में भी की हुई है तो उनके लिए भी यहाँ पर वैकेंसीज है, वो भी कैंडिडेट अप्लाई कर सकते हैं। फीस की बात करेंगे तो जनरल एंड ओबीसी कैटेगरीज के कैंडिडेट के लिए एक सौ पाँच रुपये रहेगी, एससी एसटी कैंडिडेट के लिए पैंसठ रुपये रहेगी एंड पीएच कैंडिडेट के लिए पच्चीस रुपये एप्लीकेशन फ़ीस रहेगी। टोटल वैकेंसीज तो हंड्रेड प्लस टोटल वैकेंसीज हैं, एक सौ तीस या एक सौ पैंतीस समथिंग कुछ वैकेंसीज आई हुई हैं। ओके फ्रेंड्स, तो ये हमने ब्रीफली जान लिया है। अब अप्लाई करने से पहले आप एक बार फुली नोटिफिकेशन केयरफुली रीड कर लीजिएगा और आपको अगर लगता है कि आप इसके लिए अप्लाई कर सकते हैं तो आप इसमें ज़रूर अप्लाई कीजिए। अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो, वीडियो को लाइक कीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन को प्रेस कीजिएगा ताकि नोटिफिकेशन टाइम से आपको मिल सकेगा। Thank you.